थॉट ऑफ the day, आज का विचार क्या है?
जिस क्षण मैंने ये जान लिया था कि भगवान हर एक मानव शरीर रूपी मंदिर में विराजमान है, जिस क्षण मैं हर व्यक्ति के सामने श्रद्धा से खड़ा हो गया और उसके भीतर भगवान को देखने लगा, उसी क्षण मैं बंधनों से मुक्त हो गया। हर वो चीज जो बांधती है वो नष्ट हो गई और मैं स्वतंत्र हो गया।
स्वागत है आपका Focus On Education में। मैं एजुकेटर इसी थॉट के साथ दिन की शुरुआत करती हूँ। क्या कुछ है खास, चलिए नजर डालते हैं। आज 27 नवंबर 2020 है। फर्स्ट पॉइंट क्या है, कौन सा संस्करण आयोजित किया गया नेशनल साइंस फिल्म फेस्टिवल 2020 का? यह आयोजन 24 से 27 के बीच में हुआ और इसका कौन सा संस्करण था, तो 10वां संस्करण था। ये इंपॉर्टेंट है। अभी तो ये संस्करण तो 10वां किया गया, लेकिन ये वर्चुअली हुआ। लेकिन अगर ये वर्चुअल नहीं होता तो कहाँ पे आयोजित करने का प्रोग्राम था, तो 2020 का 10वां साइंस फेस्टिवल जो है वो आपका त्रिपुरा में कंडक्ट कराना था। और 2019 का 9वां था संस्करण था, वो कहाँ पे आयोजित किया था, तो चंडीगढ़ में। तो ये जो पॉइंट है, ये दोनों पॉइंट याद रखिएगा। त्रिपुरा इकलौता ऐसा राज्य है जो कि तीनों तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है, और वहीं अगर हम मेघालय को देखते हैं तो वो तीनों तरफ से आसाम से घिरा हुआ है। तो ये भी पॉइंट याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर नजर डालें, वो क्या है, किस देश के अंतर 2020 की सार्क योजना मंत्री की बैठक की मेजबानी की? तो किसने किया सार्क की प्लानिंग मिनिस्ट्री की मीटिंग 2020 की? तो वो किया किसने, पाकिस्तान ने। और भारत के द्वारा कौन रिप्रेजेंट किया, तो नीति आयोग के सीईओ अमिताभ कांत जी ने किया। इस बार की थीम इंपॉर्टेंट है, शिपिंग सार्क विजन 2030। 2030 किसी और चीज़ का भी टारगेट है, हमें याद रखना है किसका टारगेट है आपका, एस डी जी इंडेक्स का भी टारगेट है, जिसमें कि कितने गोल हैं, पूरे 17 गोल को, गोल को रखा गया है। इसका फुल फॉर्म क्या होता है, South Asia Association for Regional Cooperation, इसका पूरा सार्क का फुल फॉर्म होता है। और इसकी फॉर्मेशन कब हुई थी, तो दिसंबर 1985 ढाका में, जो कि बांग्लादेश में है। अगर हेडक्वार्टर पूछा जाए, ये इंपॉर्टेंट है, फॉर्मेशन देखिए कहीं और हुई है, हेडक्वार्टर कहीं और है। ये कहाँ पर है, तो काठमांडू नेपाल में है। इसमें कितने कंट्री आते हैं, तो आपके 8 कंट्रीज आते हैं, जैसे कि अफगानिस्तान, पाकिस्तान, ठीक है, भारत, फिर इधर श्रीलंका, भूटान, नेपाल, ठीक है, और ऐसे तरीके से आते हैं। तो हमें याद रखना होगा। तो भारत भी इसमें शामिल है 8 कंट्रीज में से।
चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर नजर डालें। और हाँ, एक और पॉइंट, पाकिस्तान में, पाकिस्तान की पार्लियामेंट ने कहा क्या है, इन्होंने जितने जो बलात्कार होते हैं, रेप होते हैं, उनके लिए कानून लाया है। उसका नाम क्या है? केमिकल स्ट्रेशन, नहीं सॉरी, केमिकल कास्टेशन की सजा देना। केमिकल कास्टेशन क्या होता है कि इस तरीके से केमिकल रूप से क्या करेंगे, नसबंदी करा देंगे उनकी, ठीक है, मेल्स की। तो यही है केमिकल कास्टेशन। ऐसा रूल लाने वाला कौन सा राज्य देश हो गया है, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, क्योंकि हमें कभी सोच नहीं सकेंगे कि केमिकल कास्टेशन जो है वो पाकिस्तान करा सकता है, क्योंकि पाकिस्तान या फिर इस तरह से जैसे इस्लामिक धर्म होता है वो ये नहीं मानते कि बच्चे का एबॉर्शन कराना चाहिए या फिर ऐसा कुछ भी। अगर वो इसलिए strict rule chemical castration for rapist जो हैं उनके लिए लाया जा रहा है, तो इम्पॉर्टेंट वन है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर नजर डालें, वो क्या है, ये इंपॉर्टेंट है। ये क्या है, सहतूत बांध। सीधे सीधे आपसे पूछेगा कि सहतूत डैम जो है वो किस देश में है, तो आपका उत्तर क्या है, काबुल अफगानिस्तान में है। और यहाँ की पार्लियामेंट का नाम क्या है, सोरा, ठीक है, सोरा। और इसको किसने विकसित किया, तो भारत ने विकसित किया। इसी तरीके से सलमा डैम भी यहीं पे है, भारत ने विकसित किया। और भारत सरकार के द्वारा 100 नए प्रोजेक्ट यहाँ पे लॉन्च किए जा रहे हैं, ठीक है, तो इसको भी याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर नजर डालें, वो क्या है, ये है करमाई धर्म धर्मा। करमाई धर्मा का मतलब क्या होता है, वर्क is worship. Scheme किस राज्य सरकार द्वारा लाया गया है, तो किसके द्वारा लाया गया है, पश्चिम बंगाल के द्वारा। पश्चिम बंगाल में अभी हमने देखा था टायर गार्डन लगाया है, जो टायर्स होते हैं ना पुराने जो खराब हो जाते हैं उनके लिए वहाँ बैठने की जो सुविधा है, मतलब एक पार्क बना दिया गया जिसमें कि टायर पे ही बैठना है, टायर झूले की तरह काम करेगा। इस तरह से टायर की तरह जितनी भी यूज कर सकते हो एज ए टायर का वो किया गया। तो टायर पार्क कहाँ लगाया है, पश्चिम बंगाल में। यहीं पे हमने देखा था कि वर्ल्ड की लॉन्ग लार्जेस्ट सोलर ट्री लगाया, क्या लगाया गया, सोलर ट्री लगाया कहाँ पे, दुर्गापुर में। ये पॉइंट भी याद रखिएगा, ठीक है, कहाँ से, आपके वेस्ट बंगाल से। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे नजर डालें, वो क्या है, विधान बिहार विधानसभा अध्यक्ष के रूप में किससे चुना गया, तो ये हैं आपके विजय कुमार साहनी जी हैं। विजय कुमार साहनी जी को अभी यहाँ पे कौन से नंबर का चुनाव हुआ था, तो 17 नंबर का चुनाव हुआ था, ठीक है। और जो नीतीश कुमार जी हैं वो चौथी बार लगातार क्या बने यहाँ के, एज ए सीएम के रूप में बने। और यहाँ पे पहली बार रेणु देवी को एज ए फीमेल डिप्टी के रूप में चुना गया। ये भी पॉइंट इंपॉर्टेंट है, तो रेणु देवी का नाम याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे नजर डालें, वो क्या है, दुनिया की सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने गए, सबसे अमीर व्यक्ति अभी बने जेफ बेजोस, ठीक है। सेकंड नंबर पे एलन मस्क, एलन मस्क बन गए, ठीक है। ये पॉइंट याद रखिए, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पीछे छोड़ के दूसरे नंबर के व्यक्ति बन गए कौन? एलन मस्क। नेक्स्ट पॉइंट पर नज़र डाली क्या है, ये इंपॉर्टेंट है आज पॉइंट। अभी हम दो तीन दिन से हम ऑपरेशन काफ़ी चीज़ें पढ़े, जैसे ऑपरेशन थंडर पढ़ा हमने, अभी ड्रग्स के लिए भी ऑपरेशन हुआ। ऑपरेशन थंडर किससे संबंधित है? ऑपरेशन थंडर जो है आपका, बताइए मुझे कमेंट सेक्शन में भी प्रीवियस वीडियो मैंने ये डिस्कस किया था आपको ऑपरेशन थंडर। ये मैं एक बता दे रही हूँ, ऑपरेशन थंडर जो है वो आपका जो लाल चंदन होता है ना उससे है। और एक ऑपरेशन हमने ड्रग्स के लिए भी किया था, उसका नाम मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अब हमने एक ऑपरेशन, ऑपरेशन 500 विकसित किया, मतलब ऑपरेशन 500 चला रहे हैं। ये क्या है? भारतीय सेना ने पाकिस्तान के आतंकवादियों के खिलाफ शुरू किया है। किसके लिए? आतंकवादियों के खिलाफ। अभी हम जानते हैं कि 26 जो है, 26 नवंबर को हमने तीन डे, तीन या कहीं चार डे के रूप में सेलिब्रेट किया। एक नेशनल लॉ डे, जैसे कि नेशनल कॉन्स्टिट्यूशन डे, हमारा संविधान इस दिन क्या हुआ था, लागू हुआ था कुछ हद तक। दूसरा हमारा नेशनल अमूल डे या मिल्क डे, ठीक है, मिल्क डे के रूप में भी जानते हैं। फिर आपका एक अभी मुंबई में अटैक हुआ, यहाँ पे जो मुंबई में अटैक हुआ था, इसे हम 26/11 के नाम से जानते हैं, ठीक है, ये पॉइंट याद रखिएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट पॉइंट नजर डालें, वो क्या है? ये है आपका हिम सुरक्षा अभियान किस राज्य में शुरू किया गया? तो हिम सुरक्षा अभियान कहाँ किया गया है? आपके हिमाचल प्रदेश में। और हिमाचल प्रदेश पहला ऐसा राज्य बन गया जो कि हंड्रेड परसेंट क्या लेकर आया, एलपीजी लेकर आया। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखिए, वो क्या है? भारतीय सेना ने ब्रह्मोस मिसाइल का लैंड, लैंड आपका अटैक, लैंड अटैक संस्करण का सफल परीक्षण किया। तो ऐसे तो हम जानते हैं ब्रह्मोस इस कहाँ से फेंकी जाती है, मतलब आकाश में, आकाश से, लेकिन इसका लैंड वर्जन यानी जमीन पे करी जाएगी। तो ये किया है आपका अंडमान निकोबार में। हमने अंडमान निकोबार को पढ़ा, जैसे सैंडल पीक, डंकन पासेस, ठीक है, और टेन डिग्री चैनल, ये सब कहाँ है? एंड ये सब जो है नाम जो मैं बता रही हूँ वो कहाँ है? अंडमान निकोबार में। मैंने चार्ट के अकॉर्डिंग, रफ फिगर के अकॉर्डिंग समझाया था, इसलिए कहती हूँ रोज़ वीडियो देखा कीजिए, आपको फ़ायदा मिलेगा। चलिए और क्या पॉइंट है उसको देख लें। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है, कौन सा संस्था हाइपरलूप तकनीक का उपयोग करके अल्ट्रा स्पीड यात्रा की व्यवहारिक अध्ययन कर रहा है? तो कौन कर रहा है? नीति आयोग ने। क्यों किया इन्होंने? क्योंकि अभी हमने देखा देखा था कि जो हाइपरलूप का एक टेस्ट किया गया जिसमें कि भारतीय, एक भारतीय भी शामिल थे, तो इसलिए इसको नीति आयोग इसकी पूरी तरीके से कमेटी बैठाएगा और इसके ये व्यवहारिक रूप से करेगा कि हमें यूज़ बेनिफिट क्या होगा फ्यूचर में, कैसे यूज़ करना है, वो सब देखेगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर नजर डालें, वो क्या है?
नौसेना ने पहली बार किस देश के फर्म के साथ लीज एग्रीमेंट, कौन सा लीज मतलब लीज मतलब उधार लेना, उसके लिए एग्रीमेंट के जरिए दो निगरानी ड्रोन का शामिल किया। तो कौन किया? यूएसए। यूएसए से हम दो दो क्या कर रहे हैं, ड्रोन ले रहे हैं, वो भी लीज पर, ठीक है। अभी यूएसए जो है वो ओपन स्काई ट्रीटी से अलग हो गया है, ये याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट जो पॉइंट है वो क्या है, ये इंपॉर्टेंट वन है, इसे याद रखिएगा। किस देश के नवनिर्वाचित सांसद ने संस्कृत में शपथ ग्रहण की? सोचिए, संस्कृत में शपथ ग्रहण की। इंडिया वाला तो करते नहीं, विदेशी कर रहे हैं। कौन कहाँ पे किया? न्यूजीलैंड, न्यूजीलैंड में किया गया, ठीक है। जैसे नवनिर्वाचित, नया नया तो न्यू न्यू, ऐसे याद रखिएगा, ठीक है। कौन किया? तो डॉक्टर सौरभ शर्मा ने किया, ठीक, याद रखिएगा। इन्होंने दो भाषा में मतलब ली, एक तो वहाँ के न्यूजीलैंड की भाषा जो है और एक अपनी भारतीय संस्कृत भाषा में, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट थे आज पॉइंट। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। आज के लिए थोड़ा माफ़ कीजिएगा, बहुत रफली लिखा, बहुत हेक्टिक थोड़ी सी वीडियो हो गई थी। आई होप आप, आप समझ सकेंगे इस चीज़ों को। थैंक यू. लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए।